HELLO GUYS, कैसे हैं आप सभी लोग। आप सभी का स्वागत है फिर से हमारे चैनल knowledge bhai ji पर। मैं हूं आपका दोस्त AMIT KUMAR, लेकर आया हूं आपके लिए एक और न्यू इन्फॉर्मेटिव वीडियो लॉ से संबंधित। आज हम इस वीडियो में हमारे MCQ को आगे कंटिन्यू करेंगे। आगे कंटिन्यू करने से पहले प्रीवियस वीडियो में हमने एक क्वेश्चन आप सभी के लिए छोड़ा था, जिसका जवाब आपने हमें कमेंट सेक्शन में देना था। उसका जवाब आज हम इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। क्या क्वेश्चन था? क्वेश्चन यह था कि पब्लिक सर्वेंट जो टर्म डिफाइन की गई है आईपीसी के अंतर्गत, वो किस सेक्शन में डिफाइन की गई है। तो जब आप सेक्शन 21 को पढ़ते हैं तो वहाँ पर आपको जो है पब्लिक सर्वेंट टर्म के बारे में बताया गया है। अब हम बात करते हैं हमारे आज के क्वेश्चंस के बारे में। सबसे पहला क्वेश्चन क्या है कि एलिबी का क्या मतलब होता है। एलिबी टर्म थोड़ी सी अटपटी लग रही है। एलिबी टर्म ये एक लैटिन टर्म है, ये एक मैक्सिम है जो कि काफ़ी बार पूछी जाती है, एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। एलिबी का मतलब होता है कि आप कहीं और हो, कहीं एल्सवेयर, कहीं और हो, यानी कि जब कोई क्राइम हो रहा है उस समय पर आप यह शो करते हो कि मैं वहाँ पर था ही नहीं, उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं एलिबी। अब बात करते हैं हमारे अगले क्वेश्चन के बारे में। वॉलंटरी नॉन फिट इंजूरिया, ये हमारा आईपीसी के किस सेक्शन से कनेक्टेड है? तो जब हम सेक्शन 88 पढ़ते हैं तो वहाँ पर इस टर्म के बारे में डिफाइन किया गया है, वॉलंटरी नॉन फिट इंजूरिया के बारे में। अब हम बात करते हैं हमारे अगले क्वेश्चन के बारे में। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है कि मूवेबल प्रॉपर्टी को आईपीसी में कहाँ पर डिफाइन किया गया है, कौन सी सेक्शन है जो मूवेबल प्रॉपर्टी के बारे में बात करती है। तो जब हम सेक्शन 22 पढ़ते हैं आईपीसी का, तो वहाँ पर हमें देखने को मिलता है मूवेबल प्रॉपर्टी के बारे में जो है डिफाइन किया गया है। अब हम बात करते हैं रॉन्गफुल गेन का क्या मतलब होता है। साथ ही हमें ये भी पता होना चाहिए कि जो रॉन्गफुल गेन की टर्म है इसे आईपीसी में कहाँ पर डिफाइन किया गया है। तो जब हम सेक्शन 23 को पढ़ते हैं तो वहाँ पर रॉन्गफुल गेन के बारे में बताया गया है। रॉन्गफुल गेन का मतलब क्या होता है? क्या किसी प्रॉपर्टी से गेन होना, या फिर किसी पर्सन से गेन होना, किसी प्रॉपर्टी से गेन होना, लेकिन अनलॉफुल मीन्स के द्वारा, या कोई भी नहीं है। तो इसका मतलब है किसी भी प्रॉपर्टी के अनलॉफुल मीन्स के द्वारा गेन होना, उसे हम क्या कहते हैं? रॉन्गफुल गेन कहते हैं। साथ ही इसे सेक्शन 23 के अंतर्गत डिफाइन किया गया है। अब हम बात करते हैं हमारे अगले क्वेश्चन के बारे में कि डिसऑनेस्टली टर्म का क्या मतलब होता है। डिसऑनेस्टली टर्म का मतलब होता है कि पर्सन की इंटेंशन है जो कि कारण बनता है रॉन्गफुल गेन का एक पर्सन को या फिर किसी दूसरे पर्सन के लिए, उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं कि इसने डिसऑनेस्टी की है। अब हम बात करते हैं हमारे अगले क्वेश्चन के बारे में। सेक्शन 25 इन सभी में से किसके बारे में बात करता है? सेक्शन 25 में फ्रॉडलेंट टर्म को डिफाइन किया गया है। डिसऑनेस्टली टर्म को कहाँ पर डिफाइन किया गया है? सेक्शन 24 में। रॉन्गफुल गेन को कहाँ पर डिफाइन किया गया है? सेक्शन 23 में। मूवेबल प्रॉपर्टी को कहाँ पर डिफाइन किया गया है? सेक्शन 22 के अंतर्गत। अब हम बात करते हैं हमारे अगले प्रश्न के बारे में। हमारा अगला प्रश्न क्या है कि फ्रॉडलेंटली टर्म, इसका क्या मतलब होता है? फ्रॉडलेंट टर्म कहाँ पर डिफाइन है? सेक्शन 25 में। सेक्शन 25 के अनुसार जो फ्रॉडलेंट टर्म है इसका क्या मतलब होता है? यानी कि कोई भी पर्सन किसी चीज़ को करता है किस इंटेंशन के साथ? डीफ्रॉड इंटेंशन के साथ, उसे हम क्या कहते हैं? फ्रॉडलेंटली उसने वो एक्ट किया है। अब हम बात करते हैं हमारे अगले प्रश्न के बारे में जो एक इम्पोर्टेंट मैक्सिम है, काफ़ी बार पूछा गया है इस मैक्सिम को, यूजेबल भी होती है ये। एक्शनेबल पर से का क्या मतलब होता है? यानी कि आपका एक्ट ही पनिशेबल है और कोई ज़रूरत नहीं है डैमेज के प्रूफ करने की, no proof of damage is required, इसे हम कहते हैं एक्शनेबल पर से। पहली टर्म इसका क्या मतलब है? <clears throat> फ्रॉम द बिगिनिंग, यानी इसका मतलब होता है, इसका मतलब होता है एब इनिशियो। गुड फेथ, इसका क्या मतलब होता है? बोनाफाइड। एट अनदर प्लेस और एल्सवेयर, इसका क्या मतलब होता है? एलिबी। तो इन सभी टर्म का मैंने आपको मतलब समझा दिया है। अब हम बात करते हैं हमारे अगले टर्म के बारे में। हमारी अगली टर्म क्या है? हमारी अगली टर्म है एसेंटोमेंटम। एसेंटोमेंटम का क्या मतलब है? आईपीसी के अनुसार ये एक इम्पोर्टेंट मैक्सिम है। इसका मतलब होता है मीटिंग ऑफ माइंड, यानी कि म्यूचुअल कंसेंट होना।
अब हम बात करते हैं हमारे लास्ट क्वेश्चन के बारे में, जिसका जवाब आपको हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर देना है। क्या है कि विल टर्म को कहाँ पर डिफाइन किया गया है? आईपीसी में सेक्शन 13 बात करती है विल टर्म के बारे में, 31, 32 या 33। इसका जवाब आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। आज की वीडियो में इतना ही, फिर से मैं लेकर आऊँगा आपके लिए एक और न्यू वीडियो। तब तक के लिए जुड़े रहिए AMIT KUMAR KNOWLEDGEBHAIJI के साथ।